भी वो टकर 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 करके इसको सेट करने की कोशिश कर रहे हैं। अरे यार, आप कहते तो मैं खुद हथौड़ा लेके आती, एक ही बार में मार के पूरा सेट कर देते स्टिकर मेरे फोरहेड में permanently.
Hello guys welcome back to my channel मैं हूँ आफरीन एंड गाइस आपको तो मेरा प्रीवियस वीडियो याद है, मैं एक बंगाली लेडी के पास गई थी साउथ इंडियन मेकअप के लिए। सो यस आज मैं वहाँ पे दोबारा जा रही हूँ मतलब कल मैं गई थी तो वो वाला वीडियो अगर नहीं देखा तो आई बटन में आपको मिल जाएगा, वहाँ पे देख लेना। एंड गाइस अभी मैं हूँ पेट्रोल पंप पे। सो गाइस मैं अभी यहाँ से निकल रही हूँ तो वहाँ पे जाके मैं आप लोगों से बात करती हूँ। बाय
सो गाइस आज मैं आप लोगों को एक धमाकेदार एप्लीकेशन के बारे में बताना चाहती हूँ, जिसका नाम है कैश करो। I think आप लोगों ने नाम सुना होगा, और अगर नहीं सुना है तो कोई बात नहीं, मैं बता देती हूँ। कैश करो एक ऐसा एप्लीकेशन है जहाँ पे आप 1500 से भी ज़्यादा website like Flipkart, Myntra, Amazon, Ajio और भी बहुत कुछ वेबसाइट से शॉपिंग करके ढेर सारा कैशबैक अर्न कर सकते हो। इस कैशबैक को लेके दो चीज़ कर सकते हो, एक तो आप इसको डायरेक्टली अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हो या फिर अमेजॉन जो वाउचर होते हैं उसमें भी यूज़ कर सकते हो। तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, वहाँ पे लिंक दिया हुआ है, उसको आप डाउनलोड कर लीजिए और उसके बाद वहाँ से रजिस्टर करने के बाद आपको इंस्टेंट ट्वेंटी फाइव रुपीज़ मिलेंगे। अब आज के ज़माने में ट्वेंटी फाइव रुपीज़ कौन देता है यार फ्री में? अब मैं आपको दिखाती हूँ कि ये काम कैसे करते हैं। पहले तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, वहाँ से जाके लिंक को आप डाउनलोड कर लो जल्दी से, और डाउनलोड करने के बाद वहाँ पे रजिस्टर कर लो, और रजिस्टर करने के बाद आप अपनी फेवरेट शॉपिंग साइट को ओपन कर लो जल्दी से। मैं भी जा रही हूँ अमेजॉन पे। उसके बाद आप अपना ऑर्डर प्लेस कर लो जो भी आपको पसंद आए, एंड उसके बाद आप अपना पेमेंट कर दो। एंड पेमेंट करने के बाद आप कैश करो में जाओ और वहाँ पे आप अपनी अर्निंग जो है उसको चेक कर सकते हो, मतलब आपका जो कैशबैक है उसको आप चेक कर सकते हो। और बेस्ट पार्ट ये है, इस कैशबैक को लेके दो चीज़ कर सकते हो, एक तो आप इसको डायरेक्टली अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हो या फिर अमेजॉन जो वाउचर होते हैं उसमें भी यूज़ कर सकते हो। अब ये तो आपके ऊपर है, बट ये जो ऐप है ये बहुत ही मतलब हेल्दी है और हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। सो देर किस बात का, जल्दी से जाओ और कर लो शॉपिंग। ठीक है, फिर आप स्टार्ट कीजिए। आपको जैसा कहा था आप वैसे ही मेकअप कर दीजिए, मतलब मतलब बंगाली होना चाहिए एकदम, जैसे कल का वगैरह पहनते पहनाते हैं ना, तो आपको उस हिसाब से मेकअप करना है आज का।
ঠিক আছে।
तो मेरी स्टार्ट करने के तुरंत बाद ही वो आ गई आरती उतारने के सैनिटाइज़र को लेके। मुझे ये पता ही नहीं था कि ये सैनिटाइज़र है, क्योंकि प्रीवियस वीडियो ने उन्होंने कहा था कि ये टोनर है और आप लोगों से मुझे पता चला कि ये सैनिटाइज़र है। ऐसा लग रहा है कि मैं खुद एक कोरोना वायरस हूँ।
नाक के अंदर जा रहा है, मतलब सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है इससे।
আচ্ছা, আমি ঠিক বুঝতে পারিনি।
हाँ, आपको तो कुछ पता ही नहीं है। वाह, कितना टैलेंटेड हो आप।
आप ना थोड़ा सा जल्दी कर दीजिए, मतलब अभी तो टाइम बहुत हो गया है ना।
आप मेरे मुंह के ऊपर सैनिटाइज़र से ऐसे स्टीम दे रहे हो और आपको पता ही नहीं है कुछ।
হ্যাঁ হ্যাঁ, তাড়াতাড়িই করি।
वाह, एक काम करो ना, आप मेरा गला दबा दो, मुझे खून कर दो, इससे अच्छा होगा। मतलब ऐसे मरने से तो एक चांस में मर जाना अच्छा है।
अच्छा, कितना टाइम लगेगा आपको?
দেড় ঘন্টার মধ্যে আমি রেডি করে দিচ্ছি।
स्टार्टिंग आपने इतने प्यार से किया तो आ, पता नहीं डेढ़ घंटे में आप मुझे कैसे रेडी करोगे। तो जो भी हो, आप लोगों ने एक चीज़ नोटिस किया, इनका टैटू। मेरी प्रीवियस वीडियो मतलब कल मैं जब इनके पास आई थी तब इनका टैटू कुछ अलग था, आज मैं देख रही हूँ कुछ अलग है। मुझे तो लगा ये परमानेंट टैटू है, बट आज पता चला कि ये तो स्टिकर है, मतलब टैटू में भी धोखा। वाह। सो चलो बात करते करते इनका मॉइस्चराइज़र और प्राइमर अप्लाई करना हो गया। और प्राइमर को आप कैसे अप्लाई कर रही हैं इसको देखिए।
हाँ हाँ एक काम करो ना, आप ना मेरी नाक जो है सर्जरी कर दो, आप ना नेचुरली सर्जरी कर दो मेरी नाक को। जिनका जो भी सर्जरी का काम है इनके पास आप आ जाओ, ये नेचुरली मसाज करके उसको एकदम सेट कर देगी।
তোমার বিয়ে, তা তুমি মেহেন্দি লাগাওনি? কীরকম মেহেন্দি না লাগালে কেমন একটা লাগবে না?
वो क्या है ना, एक्चुअली मुझे मेहंदी से ना पूरा पूरा एलर्जी है, तो इसीलिए मतलब एक बार मैंने मेहंदी लगाई थी तो उसके बाद ना पूरा एकदम रैशेस निकल गया था मेरे हाथों पे, इसीलिए मैं मेहंदी नहीं
लगाती।
लेडी पूछ रही है कि आप शादी रिसेप्शन जो भी हो आपका मेहंदी क्यों नहीं है, कल भी मैंने नहीं लगाया था। तो मैंने इनसे झूठ कह दिया कि मुझे मेहंदी से एलर्जी है, बट ऐसी कोई बात नहीं है। देखो कितना झूठ कहना पड़ता है मुझे, मेरा सच में मैं पता नहीं मेरा क्या होगा। और एक जो चीज़ है पीछे पर्दे पर्दे की वजह से बहुत सारे लोग बहुत सारे कमेंट करते रहते हैं, तो मैं एक चीज़ बता देती हूँ कि मैं वीडियो बनाती हूँ, मैं एक क्रिएटर हूँ, तो मुझे हमेशा ख्याल रखना पड़ता है ताकि मेरा वीडियो परफेक्ट बने। तो इसीलिए इनका जो घर है, घर के अंदर लोग रहते हैं, इधर उधर घूमते फिरते रहते हैं वो लोग, इसीलिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है वीडियो के अंदर, बहुत कुछ you know ये होता है ना। तो इसीलिए मैं हमेशा कहती हूँ उन लोगों से कि पीछे आप प्लीज़ मेरे लिए एक पर्दा अरेंज कर दें। मैंने कल भी पर्दा यूज़ किया था तो उसी को मैंने आज भी यूज़ किया, तो ये इससे वीडियो अच्छी बनती है, आप लोगों को भी देखने में अच्छा लगेगा। तो जो भी हो, बात करते करते इनका आईब्रोज ड्रॉ करना हो गया है और आईब्रोज को उन्होंने खींच के बहुत लंबा कर दिया है। इतना बड़ा, मतलब इतना लंबा आईब्रोज मेरे है नहीं, बट चलो फिर भी ये अच्छा लग रहा है। और अभी वो अप्लाई कर रही है फिंगर से कंसीलर, और उसी कंसीलर से वो मेरी आंखों को खींच के कान के पास ले जाने की कोशिश कर रही है। आप लोग देखो नेचुरली आईज को भी वो सर्जरी करके बड़ा बना रही है कार्टून की तरह। और अभी वो इन सब चीज़ों को सेट कर रही है एक कॉम्पैक्ट पाउडर के साथ। चलो अब अब सब कुछ सेट होने के बाद अभी शुरू होने वाला है मेरा आई मेकअप। और आई मेकअप के ऊपर ही डिपेंड करता है कि ये मेकअप कैसा होगा, आई I mean mean, अच्छा होगा, बुरा होगा या फिर मंजुलिका जैसा होगा, वो तो आगे ही पता चलेगा। वैसे ब्रश से इतना घिसने के बाद भी देखो आई मेकअप तो जैसे लगा ही नहीं। वैसे अब इनका निंजा टेक्निक देख के तो मैं हैरान ही हो गई यार, वो आईलाइनर लगा रही है ऐसे, मतलब कट क्रीज बनाते हैं लोग आई शेडो से ही बना सकते हैं कट क्रीज, बट ये तो ऊपर से आईलाइनर लगा रही है। मैं तो एक बार देख के मैं खुद ही डर गई कि ये क्या कर रही है लेडी, पागल हो गई है क्या शायद। मतलब ऐसे आईलाइनर कौन लगाता है आई शेडो के ऊपर, सच में यार मैं पागल हो जाऊंगी एक दिन इन लोगों के मेकअप के चक्कर में। तो चलो इनका एक ही छोटे से आंखों के ऊपर डबल डबल आईलाइनर लगाना हो गया है। सो अभी डबल आईलाइनर लगा के इनका मन बिल्कुल भी नहीं भरा, अभी वो ट्रिपल आईलाइनर लगा रही है। कितना टैलेंटेड लेडी है ये, आप लोग देखो। तो अभी उनको लगा कि नहीं आईलाइनर डीप हो गया है और जो आई शेडो वो लाइट हो गई है, इसीलिए वो क्या कर रही है, फिर से आई शेडो लगा रही है उस डबल आईलाइनर के बीच में और आंखों के नीचे भी, ताकि मेरे फेस पे एक अच्छा सा भयानक सा इफेक्ट आए, इसीलिए। वैसे ये औरत बहुत ही महान है, इसीलिए उनको ट्रिपल आईलाइनर लगा के भी मन नहीं भरा। अब वो फिर से आईलाइनर लगा रही है, मतलब कितना आईलाइनर लगाएगी। एक काम करो आप ना मेरे पूरे फेस पे आईलाइनर लगा दो, एक ही बार में मेकअप पूरा ख़त्म हो जाएगा, मेकअप करने का कोई झंझट ही नहीं होगा।
तो चलो फाइनली अभी मेरा आई मेकअप ख़त्म हुआ, मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ और अभी वो अप्लाई कर रही है फाउंडेशन जिसका शेड बहुत ही ज़्यादा लाइट है। तो इसको ब्लेंड होने के बाद पक्का मैं भूत दिखूँगी, इंडियन गोस्ट नहीं फॉरेन कंट्री की भूत लगूँगी एकदम वाइट वाला। तो ब्रश से नाकाम कोशिश करने के बाद इन्होंने फाइनली हाथ को लगा ही दिया। मतलब ऐसा लग रहा है जैसे कि बर्तन माज रहा है मेरी स्किन के ऊपर। हाँ हाँ एक काम करो ना, मेरी नाक को खींच के एकदम मंगल ग्रह में भेज दो, फिर मुझे पता चलेगा कि वहाँ पे मैं सांस ले पा रही हूँ कि नहीं ले पा रही हूँ।
अच्छा यही मतलब फाउंडेशन है या फिर क्या है?
না ওটা তো বেশ ছিল এবারে আমি আসলটা লাগাচ্ছি।
ओ अच्छा अच्छा। ओ हाँ।
चलो शुक्र है कि ये बेस मेकअप था, मुझे तो लगा यही फाउंडेशन है। मतलब worst makeup में पहली भी ये लेडी है जिन्होंने पतला वाला एक बेस मेकअप मेरे ऊपर लगाया, जो दिखने में एकदम फाउंडेशन जैसा ही था।
এটা তোমার স্কিন টোনের সাথে ম্যাচ করছে।
अच्छा।
घंटा मैच कर रहा है, आप ही देख लो कैसा है ये यार। मतलब इसको स्किन टोन के साथ मेरे साथ बिल्कुल भी नहीं मैच कर रहा है, दोनों का कलर ही बहुत ही ज़्यादा लाइट है। अरे वाह, आप तो कितना ज़्यादा टैलेंटेड हो, मतलब ब्लेंडिंग वगैरह के में तो आपका जवाब ही नहीं है। कितना अच्छी तरीके से आपने ब्लेंड किया फाउंडेशन और बेस मेकअप को, सच में आप तो अवार्ड पाने के लायक हो। तो सारा कार्यक्रम ख़त्म होने के बाद उन्हें याद आया, अरे यार मैंने तो कंट्यूरिंग वगैरह कुछ किया ही नहीं। तो अभी उनको याद आया और अभी वो फिंगर से कर रही है। तो ये टैलेंटेड लेडी बहुत ही ज़्यादा टैलेंटेड है और ये मुझे मंजुलिका बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ रही है बिल्कुल भी। और मेरे अंदर धीरे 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 मंजुलिका की आत्मा प्रवेश कर रही है। सो जो भी हो, इतना ब्लेंड करने के बाद भी ब्लेंड नहीं हुआ, इसीलिए मुझे फिर से उसको सेट करना पड़ा मेरे अपने फिंगर से। अब मैं क्या करूँ, इन लोगों का तो काम अच्छे से होता ही नहीं है। सो अभी वो यूज़ कर रही है कॉम्पैक्ट पाउडर ताकि ये भूतिया मेकअप जो है इसको अच्छे से वो सेट कर पाए। और इसके बाद आगे इनका मस्कारा जिन जो हमेशा खाली रहता है, मतलब सारे worst artist के पास मस्कारा होते हैं लेकिन वो खाली ही रहता है। कितना अच्छा है ट्रिक इनके पास कि मेरे पास मस्कारा तो है बट वो खाली है, क्या फ़र्क पड़ता है, यूज़ तो कर रही हूँ, यही बड़ी बात है। सो अभी वो हाथों से लगा रही है, I mean finger से लगा रही है ब्लशर, और इस ब्लशर से ऐसा लग रहा है जैसे मेरी जो चिक्स बोन्स है वो ऑलमोस्ट जला हुआ है, मतलब धूप में जल गया है एकदम। ना इसका कुछ अच्छा कलर है ना कुछ है, पता नहीं क्या है। ऊपर से इनका टेक्निक भी देखो कितना टैलेंटेड है। तो अभी आ गया इनका स्पेशल वाला जो हाइलाइटर जिनसे वो फिंगर से ही लगा रही है हमेशा की तरह। और इसके साथ साथ मुझे बनाया जा रहा है एक चमकीला मंजुलिका। मतलब ये लेडी तो इतना ज़्यादा चालाक है कि वो खुद ऐसे लगा के जा रही है, बाकी ब्लेंडिंग मुझे ही खुद करना पड़ रहा है। कितना कामचोर है ये लेडी। सो अभी वो अप्लाई करेगी लिपस्टिक और वो भी ऑक्टोपस वाली टेक्निक से। आप लोग देखो, ऐसा टैलेंटेड लेडी मैंने अपनी ज़िंदगी में नहीं नहीं देखा। मतलब ऐसे कौन लगाता है लिपस्टिक। मेरी प्रीवियस वीडियो में भी आप लोगों ने देखा होगा कि ये लेडी जब भी लिपस्टिक लगाती है ऐसे ऑक्टोपस की तरह फेस को ऐसे पकड़ के फिर लगाती है। कितना टैलेंटेड लोग हैं पूरे दुनिया में भरे पड़े हैं सच में। और दांतों में भी एकदम लिपस्टिक लगा दिया। और अभी देखिए ऐसा लग रहा है जैसे मेरे होठों को मधुमक्खी ने काट लिया, ऐसा बड़ा हो गया मेरा होठ पूरा। सो अभी वो आई जो है वो चिपका दिया मेरी आंखों में एकदम, और पता नहीं मतलब ऐसे लग रहा है जैसे इसमें ग्लू है ही नहीं, मतलब थोड़ा हल्का हल्का जैसा फील हुआ।
अच्छा आप ये मतलब ऐसे टाइप्स के बिंदी कॉल का जो ये तो स्टिकर कॉल का है तो नॉर्मली जो कॉल का ड्रॉ करते हैं ना वो नहीं है आपके पास? मतलब वो करके नहीं ले
ওই কলকা আর্টিস্টটা আজকে আসেনি তো ওই জন্য আমি এটাই অ্যারেঞ্জ করেছি।
ठीक है। वैसे जिन्होंने कल का मेकअप नहीं देखा मतलब साउथ इंडियन का मेकअप वो आई बटन में जाके देख लो। उसमें तो उन्होंने इतना काम चोरी किया अच्छे से मेकअप किया ही नहीं और इसमें भी काम चोरी सच में लूट तो आप ही लोग रहे हो। बहुत सारे लोग कहते हैं कि ये लोग काम कर रहे हैं पेट चलाने के लिए। एक्चुअली ये लोग पेट चलाने के लिए काम नहीं कर रहे ये लोग लोगों को लूटने के लिए काम करते हैं वो तो आप लोग ही देख लो अच्छे से। ऊपर से ये स्टिकर इधर उधर इतना ज़्यादा वो कर रही है कि स्टिकर तो एकदम फाउंडेशन सब कुछ लेके एकदम ऊपर चला गया मतलब स्टैम्प फेंक दिया एकदम मेरे फोरहेड में स्टिकर का स्टैम्प पड़ गया। इस स्टिकर को एक ही टाइम पे अच्छे से चिपकाना पड़ता है बट ये तो उनसे होता ही नहीं है मतलब स्टिकर को पता नहीं एक बार ऊपर एक बार नीचे एक बार इधर ऊपर उधर पता नहीं क्या कर रही है ये। वो टकर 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 करके इसको सेट करने की कोशिश कर रहे हैं। अरे यार आप कहते तो मैं खुद हथौड़ा लेके आती एक ही बार में मार के पूरा सेट कर देते स्टिकर मेरे फोरहेड में परमानेंटली। आपने तो कहा था एक मिनट एक मिनट। आपने तो कहा था कि ये टोनर है और अभी आप क्यों लगा रहे हो उसको? अभी तो आपको मेकअप फिक्सर लगाना है ना?
এটা দুটো কাজই করে এটা তোমার মেকআপটা টিকিয়ে রাখবে।
अच्छा मुझे पता नहीं था। ठीक है। सो I hope आप लोगों को पता चल गया होगा कि मेकअप के स्टार्टिंग में और मेकअप के एंडिंग में सैनिटाइज़र लगाना बहुत ही ज़रूरी है लॉन्ग लास्टिंग मेकअप के लिए। अभी वो मेरी हेयर को इस नाजुक सी कर्लर से कर्ल करने की कोशिश कर रही है। ऐसा लग रहा है जैसे आज मेरा हेयर का सत्यानाश होने ही वाला है। मतलब ये लेडी मेरे हेयर को जला ना दे, यही मुझे डर है। उन्होंने कहा कि थोड़ा सा मैं कर्ल कर दूँ तो मैंने कहा चलो ठीक है, बट मुझे क्या पता कि यही सब होने वाला है मेरे साथ। यहाँ पे तो कर्ल नहीं हो रहा है आपका।
লম্বা চুল তো এই জন্য একটু টাইম লাগছে।
मैंने इनको कहा कि नहीं हो रहा है कर्ल तो इन्होंने कहा कि आपका हेयर बहुत लंबा है ना इसीलिए टाइम लग रहा है। ये भी कोई बात हुई आपका उस नाजुक सी कर्लर को हटाओ और कुछ अच्छा लाओ यार। सो अभी ऐसा लग रहा है कि जैसे मेरे दोनों साइड से दोनों सांप लटक रहे हैं परमानेंटली। हो गया फिर आपका मेकअप?
হ্যাঁ হবে।
तो आ, कितना देना पड़ेगा बोलिए?
এই তো বলাই তো ছিল দেড় দেড় তিন। আগের দিন দেড় হাজার হলো আর আজকে দেড় আমি তো দুই করেই নেই।
अच्छा नहीं देखिए मेकअप कल का तो मेकअप बहुत ही ज़्यादा लाइट था साउथ इंडियन तो आज जो है आज का मेकअप तो नॉर्मल ही है मतलब इतना भी कुछ खास नहीं है तो मैं आपको हज़ार दे रही हूँ।
আমি তো দু হাজার করেই নেই তো এটা তো দেড় হাজার করে বলা হয়েছে।
आपका आईलैश देखिए। शायद इसमें ग्लू लगाना भूल गए आप। तो आप देखिए हज़ार लीजिए क्योंकि मेरा मेकअप और कल का वगैरह आपने कुछ भी नहीं किया। और ये तो स्टिकर चिपका दिया आपने तो डेढ़ हज़ार उस हिसाब से बहुत ही ज़्यादा हो रहा है मैं डेढ़ हज़ार तो नहीं दे पाऊँगी आपको मैं हज़ार दे रहा हूँ आप लीजिए।
ঠিক।
सो गाइज़ हज़ार में बात बन गई उन, उन्होंने भी रियलाइज़ किया कि वो कितने गलत तरीके से मेकअप किया। सो, मेरा तो काम हो गया हर makeup artist के पास मैं दो बार जाती हूँ तो मेरा दो बार हो गया है। और अभी मैं आप लोगों को घर पे जाके फाइनल लुक दिखा देती हूँ। सो गाइस बैठ गई हूँ मैं अभी। मैं आपको घर पे जाके बताती हूँ तो अभी मैं निकलने वाली हूँ एंड बाय, घर पे जाके मिलती हूँ और फाइनल लुक दिखा देती हूँ कि घर पे जाके कितना क्या हाल होता है मेकअप का, मतलब कितना देर तक टिकता है ये मेकअप, आपको पता चलेगा। So bye.
So guys this is the final look. ऐसा ही लग रहा है कि अभी अभी मतलब ताज़ा ताज़ा मैं भूत होके आई हूँ, एकदम मंजुलिका जैसी बन गई हूँ मैं। और अभी मंजुलिका जो है मेरे अंदर अच्छी तरीके से समा गई है एकदम, और अभी मैं, आप लोग मुझे मंजुलिका बुला सकते हो। अभी मेरी जो आई लैशेस है उन्हें अभी मुक्ति चाहिए, इसीलिए वो मेरी आंखों से उठ के भागने की कोशिश कर रही है। सो गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो यार, आप लोग मेरे वीडियोस देखते हो, इतना एंजॉय करते हो, बट सब्सक्राइब के टाइम पे बहुत ज़्यादा कंजूसी करते हो आप लोग। सो प्लीज़ अगर अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर लेना यार प्लीज़, मतलब बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलती है, आगे और भी अच्छी अच्छी वीडियोस मैं दूंगी, मैं प्रॉमिस करती हूँ। गाइस मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, वहाँ पे लिंक दिया हुआ है, उससे कैश करो को डाउनलोड करो और बस यूज़ करो, यूज़ करो, मज़े करो और ऐश करो। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, love you.